कला की लहरे इतनी ताकतवर होती हैं हर बांध को तोड़ देती हैं हर सरहत को पार कर जाती हैं हर आसमान को छूलेती हैं मांगलादेश ढाका के एक ऐसे ही मुजीशन है राहुल आनन्द जिनकी म्यूजिक से जिनके संगीत से बांगलादेश की मिट्टी की सौंधी सौंधी महक आती है उनका संगीत आज दुनिया भर में मकबूल हो रहा है उनके संगीत की खासियत ये है कि इसमें परंपराएं तो संगीत उस ताकत का नाम है जो सरहत को पार कर संगीत प्रेमियों के दिलों में जगह बना ही लेती है बंगाल की धर्ती में संगीत की आत्मा बस्ती है बंगल देश के मशूर संगीत अग्य राहुल आनंद आज दुनिया भर में जाना माना नाम बन चुके हैं जो बंगला संगीत को एक नए मैयार पर पहुचा रहे हैं उनका म्यूजिक बैन जोलेर गान दुनिया भर में बंगला लोक संगीत की महक फैला रहा है वे अपने संगीत में परंपरागत वादियंत्रों का इस्तिमाल करते हैं इसलिए उनका संगीत आत्मा और अध्यात्म के बेहत करीब होता है राहुल अपने संगीत में तक्नीक का कम से कम इस्तिमाल करते हैं साथ ही परश्यमी वादियंत्रों से उने परहेज है संगीत के प्रती अगाध श्रध्धा और लोग संगीत से प्रेम के चलते विककई अभिनाव संगीत वाद्यंत्रों का खुद इजाद कर चुके हैं जैसे चंद्रवान, नैन तारा और दो तारा अपने म्यूजिक बैंड के साथ राहूल, भारत, नेपाल, ठाइलेंड, जर्मनी और ब्राजील समेथ कई देशों की आत्रा कर चुके हैं राहूल के संगीत में जीवन का आनन्द है, प्रकृती के साथ सानिध्य है उनका संगीत रूहानी है, जो आपको खुद के करीब ले जाता है ग्रामीर अंचेलो की संधी महग और लोक संस्कृति का जादू उनके संगीत में मौजूद है और जब ये जादू सबके सर चड़कर बोलता है, तो हर सरहत पार कर सीधे दिल में उतर जाता है राहूल का बैंड जोलेर गार बांगला संगीत की अनमोल विरासत को समेटे है और इस बात का सबूत है कि बेहत नकली इस दुनिया में हुनर के असली और जगमगाते हीरे भी मौजूद है जोलेर गान यानि पानी का संगीत एक ऐसा ही निर्मल, सरल, गहरा और आत्मा पर असर करने वाला, सरहत का फर्क मुटाने वाला, इंसान को इंसान से जोडने वाला संगीत है रंग तरंग के लिए धाका से राजेश ज्जा की रिपोर्ट तो आपको आज हमारा कारिक्रम कैसा लगा? अपने अनुभव हमसे जरूर साजा कीजिए